Government Offices अपने TDS की रिटर्न को कैसे फाइल करते हैं, कौन सा फॉर्म होता है गवर्नमेंट के लिए TDS की रिटर्न को फाइल करने का और उसकी ड्यू डेट क्या है। जी हाँ दोस्तों, आप जो डिजाइन देख रहे हैं, आप भी चाहते हैं इन डिजाइन्स को सोशल मीडिया पर शेयर करना, ड्यू डेट्स के रिमाइंडर्स देना अपने क्लाइंटों को, अपने फ्रेंड्स को, तो आप हमें तुरंत कांटेक्ट कीजिए। बहुत ही नॉमिनल प्राइसेस पर आपको मिलेंगे unique designs with your name and address. आपके नाम, गांव, गली, पता सब कुछ उसमें होगा लिखा, और जिसके साथ आप भेजोगे ये ड्यू डेट्स के रिमाइंडर्स। बात कर लेते हैं कि भैया सरकारी कंपनियां जो हैं TDS टीसीएस को किस फॉर्म में करती हैं जमा, तो सामने आपके दिखाई दे रहा है फॉर्म नंबर 24G। जी हाँ, फॉर्म नंबर 24G जो कि गवर्नमेंट कंपनी जो होती हैं, गवर्नमेंट ऑफिस जो होते हैं, वो अपने TDS और टीसीएस की रिटर्न को फाइल करते हैं। इसकी तारीख क्या है? तारीख है 15 दिसंबर 2022। नवंबर महीने के लिए जो फॉर्म 24G फाइल होना है उसकी तारीख है 15 दिसंबर 2022। ये बेसिकली एक स्टेटमेंट होती है जिसके अंदर वो डिटेल्स देते हैं कि भैया किस किस बंदे का हमने TDS काटा है, क्योंकि वो लोग TDS का हर महीने 7 तारीख को चालान जमा नहीं कराते। जिस समय वो TDS डिडक्ट करते हैं उसी समय ही वो ऑटोमेटिकली अकाउंट में ट्रांसफर कर देते हैं बिना किसी चालान के। यानी कि जो गवर्नमेंट ऑफिस होते हैं ना, उन्हें चालान जमा कराने की अलग से जरूरत नहीं पड़ती है। जितना क्रेडिट होता है वो सीधे अपने एक अकाउंट से एक एंट्री पास करके उनका TDS सीधे गवर्नमेंट के खाते में चला जाता है, और इसीलिए उन्हें हर महीने फॉर्म 24G फाइल करना होता है। अब जैसे नवंबर महीने की हम बात करें, 15 दिसंबर 2022 तक। और दोस्तों एक बात और मैं आपसे पूछना चाहूंगा कि भैया अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब किया है या नहीं किया है? यदि नहीं किया है तो इसे तुरंत सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि सब्सक्रिप्शन का हम कोई भी चार्ज नहीं लेते, ये फ्री ऑफ कॉस्ट है। सब्सक्राइब आप तुरंत कर सकते हैं। और वीडियो आपको कैसी लगी, जानकारी कैसी लगी, कमेंट करना बिल्कुल मत भूलिएगा। धन्यवाद।